नमस्कार फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है chitwan live learning पर। आज इस वीडियो के अंदर हम पढ़ने वाले हैं स्वतंत्रता से पहले भारत में शिक्षा का नीतिगत ढांचा। ठीक है, तो इस वीडियो के अंदर आज हम पढ़ेंगे जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट हमारा टॉपिक है। सबसे पहले मैकाले विवरण पत्र, उसके बाद प्राच्य पाश्चात्य विवाद, वुड का घोषणा पत्र, लॉर्ड कर्जन नीति, भारत में राष्ट्रीय शिक्षा आंदोलन, हंटर आयोग, बुनियादी शिक्षा और हार्टोग समिति। इसके अलावा भी इस शिक्षा से संबंधित बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम इस वीडियो के अंदर पढ़ने वाले हैं। स्टूडेंट, अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। उसके साथ साथ आप वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर करें। सब्सक्राइब इसलिए करें क्योंकि इस तरह की जो वीडियोस हैं वो मैं इस चैनल पर लेकर आती रहती हूँ। मैं इस चैनल पर UP TET, C TET, B Ed, B T C और यूजीसी नेट की भी प्रिपरेशन कराती हूँ। तो अगर आपको इनमें से किसी भी सब्जेक्ट की प्रिपरेशन आप कर रहे हैं तो ये वीडियो और इससे संबंधित दूसरी वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होने वाली है, इसलिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। धन्यवाद। सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा इस टॉपिक से, इन सभी टॉपिक से संबंधित, क्योंकि मैं आपको पहले बता देना चाहती हूँ कि इसके अंदर हम शॉर्ट में क्वेश्चन आंसर हम लोग लेकर आए हैं। जो सारे क्वेश्चन होंगे वो वेरी शॉर्ट में होंगे और उनके आंसर भी आपको शॉर्ट में दिए जाएंगे। लेकिन ये इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं कि ये आपके हर प्रकार के कंपटीशन और आप हर प्रकार के एग्ज़ाम के लिए बहुत ज़रूरी है। तो चलिए, सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा, प्राच्य पाश्चात्य विवाद का मुख्य कारण क्या था, कि किस लिए प्राच्य और पाश्चात्य विवाद। आपने भी सुना होगा कि शिक्षा व्यवस्था को लेकर एक विवाद उत्पन्न हो गया था जिसका नाम था प्राच्य पाश्चात्य विवाद। तो उसका मुख्य कारण क्या था वो आप देख रहे हैं कि सबसे पहले हमने यहाँ लिखा हुआ है कि प्राच्य पाश्चात्य विवाद का कारण सन 1813 के आज्ञा पत्र में वर्णित निर्देशों वर्णित निर्देश पर था। यानी कि 1813 के अंदर एक आज्ञा पत्र ब्रिटिश गवर्नमेंट की तरफ से जारी किया गया था जिसमें शिक्षा व्यवस्था को लेकर कुछ पेमेंट किया गया था और उस पेमेंट के ऊपर ही ये पूरा विवाद था। ठीक है, तो आज्ञा पत्र में वर्णित था कि भारत में जनसाधारण की शिक्षा का प्रबंध कंपनी का कर्तव्य होगा, परंतु इस कर्तव्य की पूर्ति हेतु प्रतिवर्ष एक लाख रुपए की धनराशि स्वीकृत की गई। जो भी पैसा आएगा उसके लिए सिर्फ एक लाख रुपए हर साल जो है प्राइमरी एजुकेशन के लिए दिया जाएगा। किसको? ब्रिटिश गवर्नमेंट को, कंपनी को दिया जाएगा। और यह धन किस पर व्यय होगा, शिक्षा का स्वरूप क्या होगा, उसमें साहित्य और भारतीय विद्वान की व्याख्या नहीं की। किस तरीके से एजुकेशन दी जाएगी वो सारा काम उन्होंने सिर्फ कंपनी के ऊपर छोड़ दिया, उसके बारे में कोई भी उसमें क्लियर नहीं लिखा हुआ था। और इन सभी बातों का स्पष्टीकरण न होना ही प्राच्य पाश्चात्य विवाद का कारण बना।
और इसका मेन जो कारण था वो ये था कि जो प्राइमरी एजुकेशन है उसमें जो पाश्चात्य जो विद्वान थे, जो लोग थे, वो इंग्लिश को इम्पोर्टेंस दे रहे थे कि प्राइमरी एजुकेशन में हम मदर टंग की जगह इंग्लिश को रखेंगे, जिसकी वजह से जो भारतीय विद्वान थे उन्होंने पाया कि अगर आप ये वाला स्टेप रखोगे, आप प्राइमरी एजुकेशन में इंग्लिश को इम्पोर्टेंस दोगे, इंग्लिश को आगे रखोगे, तो हमारी जो संस्कृति है वो बिल्कुल विलुप्त हो जाएगी। और इसलिए जो भारतीय विद्वान थे उन्होंने इसके अगेंस्ट वो खड़े हो गए। ठीक है, आपको समझ में आ गया होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैकाले ने भारतीय साहित्य के संबंध में क्या कहा था? जो मैकाले है उन्होंने भारतीय साहित्य के संबंध में कहा था। थोड़ा सा हम जल्दी जल्दी पढ़ेंगे क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन है, लगभग सिक्सटी के अराउंड में क्वेश्चन है, तो वो बहुत सारा जो वीडियो है वो लंबी हो जाएगी, इसलिए आप टेंशन ना लें। अगर आपने पूरी वीडियो देखी तो आपको भी फील होगा कि यस, मेरी बहुत सारी तैयारी हो गई है। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो मैकाले ने भारतीय साहित्य के संबंध में क्या कहा था? उन्होंने कहा था कि एक अच्छे यूरोपीय पुस्तकालय की अलमारी भारत और अरब के संपूर्ण साहित्य के बराबर है। यानी कि वो कह रहे हैं कि हमारे जो यूरोपीय साहित्य की जो एक अलमारी है वो भारत के और अरब के संपूर्ण साहित्य के बराबर है। यानी कि उसकी तुलना खाली अपनी एक अलमारी से, उनके पूरे साहित्य की तुलना अपनी एक अलमारी की किताब से कर दी। ठीक है, तो उन्होंने ये वाली बात यहाँ पर कही है। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन है कि मैकाले ने अपना विवरण पत्र पर कब प्रस्तुत किया? जो मैकाले महोदय हैं उन्होंने सात फरवरी अठारह सौ पैंतीस को तत्कालीन शिक्षा संबंधी समस्याओं की छानबीन कर अपना ऐतिहासिक विवरण पत्र प्रस्तुत किया। नेक्स्ट है, बेंटिक प्रस्ताव किस सन में दिया गया? बेंटिक प्रस्ताव जो है वो सात मार्च अठारह सौ पैंतीस को आया था। बेंटिक प्रस्ताव के ऊपर भी बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है, कब आया था? सात मार्च अठारह सौ पैंतीस को आया था। और जो मैकाले का विवरण पत्र था वो सात फरवरी अठारह सौ पैंतीस को आया था। डेट दोनों की सेम है लेकिन मंथ अलग अलग है। उसके बाद आ जाता है आपका एडम रिपोर्ट की दो प्रमुख संस्तियाँ संस्तियाँ लिखो। जो एडम रिपोर्ट है उसके बारे में दो संस्तियाँ हैं। सबसे पहली है भारतीय एवं पाश्चात्य शिक्षा विशेषज्ञों के सहयोग से प्राच्य भाषाओं में पाठ्य पुस्तकों की क्रमबद्ध माला का प्रकाशन। ठीक है, पहली हो गई भारतीय और पाश्चात्य जो शिक्षा विशेषज्ञ हैं उनके सहयोग से जो प्राच्य भाषा के पाठ्य पुस्तकों की जो क्रमबद्ध माला है उसका प्रकाशन करने की बात की है और उसका वितरण करने की बात की है। उसके बाद शिक्षा के प्रशासन प्रशिक्षण के लिए नॉर्मल स्कूलों की स्थापना की जाए, ये वाली बात भी एडम रिपोर्ट में आती है। अब आ जाता है ब्रिटिश काल के में किस शैक्षिक योजना ने भारतीय शिक्षा को सर्वाधिक प्रभावित किया? कौन सी ऐसी शैक्षिक योजना है जो जिसने भारतीय शिक्षा को प्रभावित किया सबसे ज़्यादा? तो ब्रिटिश काल में मैकाले के विवरण पत्र ने भारतीय शिक्षा को सर्वाधिक प्रभावित किया है। नेक्स्ट, प्रारंभिक प्रारंभिक ब्रिटिश काल में भारतीय शिक्षा के प्रचार प्रसार में उल्लेखनीय योगदान किसने दिया है? तो सबसे जो उल्लेखनीय योगदान दिया है भारतीय शिक्षा के प्रचार प्रसार में सबसे ज़्यादा ईसाई मिशनरियों ने प्रमुख योगदान दिया है। नेक्स्ट, बनारस संस्कृत कॉलेज की स्थापना कब हुई थी? तो 1791 में बनारस संस्कृत कॉलेज की स्थापना हुई थी। कलकत्ता मदरसे की स्थापना किसने की थी? तो वॉरेन वॉरेन हेस्टिंग्स ने कलकत्ता मदरसे की स्थापना की थी। पूना संस्कृत कॉलेज की स्थापना एल्फिंस्टन्स ने किस सन में की थी? तो इन्होंने जो की थी 1821 में इसकी स्थापना की थी। किसकी? पूना संस्कृत कॉलेज की स्थापना एल्फिंस्टन्स ने किस सन में की थी? तो इन्होंने 1821 में की थी। I think आपको समझ में आ रहा होगा। बनारस कॉलेज की स्थापना सत्रह सौ इक्यानवे इसकी ईस्वी में हुई है। कलकत्ता मदरसे की स्थापना जो है किसने की थी? वॉरेन हेस्टिंग ने की थी। पूना संस्कृत कॉलेज की स्थापना जो है 1821 में हुई है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है आपका, लॉर्ड मैकाले ने गवर्नर जनरल की काउंसलिंग में किस रूप में काम किया? तो इन्होंने जो है गवर्नर जनरल की काउंसलिंग में कानूनी सदस्य के रूप में काम किया था। वुड का आदेश पत्र कब जारी हुआ? अठारह सौ चौवन को वुड का आदेश पत्र जारी हुआ। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सारे। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट कि अठारह सौ चौवन में वुड के आदेश पत्र ने लंदन विश्वविद्यालय के आदर्श पर किन स्थानों पर विश्वविद्यालय स्थापित करने की संस्तुति की? तो अठारह सौ चौवन के वुड के आदेश पत्र में लंदन विश्वविद्यालय के आदर्श पर मद्रास, मुंबई तथा कलकत्ता विद्यालय स्थापित करने की संस्तुति की है। नेक्स्ट आ जाता है अठारह सौ चौवन के वुड के आदेश पत्र ने माध्यमिक तथा उच्च शिक्षा के लिए किस भाषा का को माध्यम बनाया? तो उन्होंने किस भाषा को माध्यम बनाया था? माध्यमिक तथा उच्च शिक्षा के लिए अंग्रेजी भाषा को माध्यम बनाया। ठीक है, अगला क्वेश्चन है अधोगामी निस-, निस्यंदन, ये निस्पंदन भी लिखा जाता है कई बार, यहाँ पर निस्यंदन लिखा हुआ है, तो सिद्धांत से आप क्या समझते हैं? ठीक है, डाउनलोड फिल्ट्रेशन थ्योरी भी से बोला जाता है कि अधोगामी निस्यंदन सिद्धांत से आप क्या समझते हैं, क्या होता है ये? तो शिक्षा की व्यवस्था केवल उच्च वर्ग के व्यक्तियों के लिए की जाए। यहाँ पर ये क्या कह रहे हैं महोदय, वुड महोदय, कि जो शिक्षा की व्यवस्था है वो केवल उच्च व्यक्ति जो वर्ग है उनके व्यक्तियों के लिए की जाए, उच्च वर्ग के व्यक्तियों से ही वह निम्न वर्ग के व्यक्तियों के संपर्क में स्वाभाविक रूप से पहुँच जाएगी। शिक्षा उच्च वर्ग के यानी ऊपर वर्ग के निम्न वर्ग की ओर संपर्क छन छन कर आती है। शिक्षा जगत में इस सिद्धांत को अधोगामी निस्यंदन सिद्धांत कहा जाता है। यानी कि यहाँ पर जो वुड महोदय है, क्योंकि उनका बजट इतना नहीं है एजुकेशन का कि संपूर्ण जो भारत के अंदर वो इतना पैसा लगा दें कि सभी को प्रॉपर एजुकेशन मिल पाए, तो इसलिए वो यहाँ पर कह रहे हैं कि एजुकेशन के पास हमारा इतना धन नहीं है, इसलिए जो एजुकेशन है वो सिर्फ उच्च उच्च वर्ग के लोगों के लिए दी जाए जो फीस दे सकते हैं, जो इस शिक्षा को वहन कर सकते हैं। सिर्फ उच्च वर्ग के लोगों को यदि हम देंगे तो उसके बाद वो जैसे ही वो आपस में टॉक करेंगे तो जो एजुकेशन है वो निम्न वर्ग के लोगों में छन छन कर अपने आप आ जाएगी। नेक्स्ट है निस्यंदन यानी कि निस्पंदन सिद्धांत यानी छनन सिद्धांत भी इसे कहा जाता है। छनन सिद्धांत का विचार किसने दिया था? किसने दिया था ये विचार जो था ये लॉर्ड मैकाले ने दिया था। सन अठारह सौ चौवन की शिक्षा नीति किसने तैयार की? किसने तैयार की थी? ये चार्ल्स वुड ने तैयार की थी। वुड के आज्ञा पत्र को प्रकाशित करने के दो प्रमुख कारण क्या थे? जो वुड का जो आज्ञा पत्र था उसे प्रकाशित करने के दो कारण जो थे, पहला था सर्वप्रथम देश में अंग्रेजी शिक्षा की मांग का दिन प्रतिदिन लोकप्रिय होते जाना और नए ढंग से शिक्षण की संस्थाओं का शिक्षण की संस्थाओं का संस्थाओं की संख्या में वृद्धि तथा संशोधन की आवश्यकता होना। दूसरा था भारत में ब्रिटिश राज्य सुदृढ़ रूप से स्थापित हो जाने के कारण शिक्षा संबंधी एक स्थायी नीति तथा शिक्षा की को एक व्यवस्थित व स्थायी रूप देना, ये दोनों इसके कारण थे। नेक्स्ट है विद्यालय सॉरी विलियम एडम्स कौन थे? यहाँ पर क्वेश्चन बन जाता है विलियम एडम्स के ऊपर, तो वो थे एक बैप्टिस्ट मिशनरी के प्रमुख सदस्य थे। ठीक है, कौन थे? बैप्टिस्ट बैप्टिस्ट मिशनरी के प्रमुख वो सदस्य थे। नेक्स्ट है विलियम एडम ने कृषि शिक्षा के लिए क्या सुझाव दिए हैं? तो उन्होंने जो कृषि शिक्षा के लिए सुझाव दिए हैं कि कृषि शिक्षा के लिए प्रयोगात्मक फार्मों की व्यवस्था की जाए, ये वो यहाँ पर सुझाव दे रहे हैं। नेक्स्ट आ जाता है शिमला शिक्षा सम्मेलन का आयोजन कब हुआ? जो शिमला शिक्षा सम्मेलन है उसका आयोजन हुआ था 1901 में। भारतीय विश्वविद्यालय आयोग की स्थापना 1902 में हुई। भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम कब पारित हुआ? 1904 में। लॉर्ड कर्जन ने अपनी शिक्षा नीति को सरकारी प्रस्ताव के रूप में कब प्रकाशित किया? तो उन्होंने प्रकाशित किया 11 मार्च 1904 को। चार्ल्स वुड द्वारा कौन सी शिक्षा नीति की वकालत की गई? तो उनके द्वारा जो वकालत की गई थी वो भारतीय शिक्षा नीति की की गई थी। नेक्स्ट आ जाता है लॉर्ड कर्जन ने अपनी शिक्षा में प्राथमिक शिक्षा एक मिनट, लॉर्ड कर्जन ने अपनी शिक्षा नीति में प्राथमिक शिक्षा में किस भाषा को प्रमुख स्थान देने पर जोर दिया है? तो लॉर्ड कर्जन ने जो जोर दिया है वो मातृभाषा को प्रमुख स्थान देने पर जोर दिया है। उन्होंने मातृभाषा के ऊपर ज़्यादा जोर दिया है। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय आंदोलन के प्रमुख के मुख्य चार बिंदु कौन थे? जो राष्ट्रीय आंदोलन हुआ था उसके चार बिंदु थे स्वराज्य की प्राप्ति, स्वदेशी वस्तुओं का प्रयोग, विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार, राष्ट्रीय राष्ट्रीय शिक्षा की मांग। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय आंदोलन के जनक कौन थे? तो उनके राष्ट्रीय आंदोलन के जनक थे महर्षि दयानंद सरस्वती। एनी बेसेंट का अंग्रेजी शिक्षा के बारे में क्या दृष्टिकोण था? तो उनका दृष्टिकोण था, वो कहती थी कि अंग्रेजी स्वरूप का विरोध करते हुए, विरोध करती थी उनका, वो कहती थी कि राष्ट्रीय विरोध करते हुए वो कहती हैं कि राष्ट्रीय जीवन और राष्ट्रीय चरित्र को अधिक शीघ्रता और निश्चित रूप से निर्बल बनाने के लिए इससे अधिक उत्तम उपाय कोई हो ही नहीं सकता कि बालकों की शिक्षा पर विदेशी प्रभाव और विदेशी आदर्शों का प्रभुत्व हो। तो यहाँ पर सीधे सीधे एनी बेसेंट कह रही हैं कि जो अंग्रेजी शिक्षा है वो उसका पूर्ण खंडन करती हैं, पूर्ण रूप से विरोध करती हैं और वे कहती हैं साफ साफ कि यदि किसी भी राष्ट्र का चरित्र बदलना हो, किसी भी राष्ट्र को बिल्कुल निर्बल बनाना हो, उसे कमज़ोर बनाना हो, तो उसके लिए सबसे ज़रूरी है कि उनके बच्चों का जो है एजुकेशन, उनके बच्चों का जो प्राइमरी एजुकेशन है उसका स्वरूप ही बदल दिया जाए, उनका बोलने का ढंग बदल दिया जाए। जब वो बोलेंगे इंग्लिश में तो उनके पेरेंट हिंदी में बोलेंगे तो फिर उससे उनको ना कुछ समझ में आएगा ना वो प्रॉपर उनकी अंडरस्टैंडिंग हो पाएगी, और जिससे ज्ञान जो है जहाँ पर है वो वहीं रुक जाएगा और वो उनकी संस्कृति आगे बढ़ ही नहीं पाएगी। तो उन्होंने इसको विदेशी प्रभाव का एक बहुत बड़ा ऐसा खंडन करते हुए उन्होंने कहा है कि इससे भारतीय शिक्षा व्यवस्था बिल्कुल धूमिल हो जाएगी। नेक्स्ट आ जाता है, एनी बेसेंट ने भारतीय शिक्षा का समर्थन क्यों किया? तो एनी बेसेंट ने भारतीय शिक्षा का समर्थन करते हुए कहा कि ब्रिटिश आदर्श ब्रिटिश आदर्श ब्रिटेन के लिए अच्छे हैं, परंतु भारत भारतीयों के लिए भारतीय आदर्श ही अच्छे होंगे। भारत की राष्ट्रीयता से अधिक श्रेष्ठ एवं अधिक उत्तम राष्ट्रीयता का निर्माण ईश्वर ने नहीं किया। ये वाली बात जो है एनी बेसेंट कह रही है यहाँ पर। ठीक है, आपको समझ में आ गया क्या कह रही है वो कि ब्रिटिश आदर्श जो है ब्रिटेन के लिए अच्छे होंगे, लेकिन भारतीयों के लिए भारत के आदर्श ही अच्छे हैं। भारत की राष्ट्रीयता से अधिक श्रेष्ठ एवं अधिक उत्तम राष्ट्रीयता का निर्माण ईश्वर ने नहीं किया है। भारत की राष्ट्रीयता की वो सम्मान करती हैं और उनके बारे में वो बहुत अच्छी अच्छी बातें भी करती हैं। नेक्स्ट है, गोखले ने प्राथमिक शिक्षा संबंधी विधेयक को केंद्रीय धारा सभा में कब प्रस्तुत किया था? तो कब प्रस्तुत किया गोखले ने ये जो प्रस्तुत किया 19 मार्च 1910 को केंद्रीय धारा सभा में प्रस्तुत किया। गोखले बिल का क्या परिणाम रहा?
जिसका परिणाम रहा है, गोखले बिल का प्राथमिक शिक्षा संबंधी विधेयक केंद्रीय धारा में पारित नहीं हो सका, परंतु गोखले के अकाट्य तर्कों ने ब्रिटिश सरकार को भारतीयों की प्राथमिक शिक्षा की उचित व्यवस्था करने के लिए विवश अवश्य कर दिया। ठीक है, नेक्स्ट आ जाता है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने राष्ट्रीय शिक्षा संबंधी प्रस्ताव कब पारित किया? तो उन्होंने कब पारित किया? ये 1905 में। सैडलर कमीशन रिपोर्ट का एक अन्य नाम क्या है? कलकत्ता विश्वविद्यालय आयोग। नेक्स्ट आ जाता है, कलकत्ता विश्वविद्यालय आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो सर माइकल सैडलर। विश्वविद्यालय अनुदान समिति के गठन का सुझाव किसने दिया है? तो सर्जेंट आयोग 1944 ने। नेक्स्ट, सर्जेंट योजना कितने वर्ष की योजना थी? ये 40 वर्ष की योजना थी। वेरी इंपॉर्टेंट है, बहुत शॉर्ट शॉर्ट में सारे हैं, तो आप इन्हें सारों को कवर कर लीजिए। इसके साथ साथ नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है आपके सामने कि भारतीय शिक्षा आयोग का एक अन्य नाम क्या था? बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में पूछा भी जा चुका है कि भारतीय शिक्षा आयोग का अन्य नाम है हर्टांग हंटर आयोग। ठीक है, हंटर आयोग इसका नाम है। हंटर आयोग का गठन कब हुआ था? तीन फरवरी अठारह सौ बयासी को हंटर आयोग का गठन हुआ था। भारतीय शिक्षा आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो इसके थे सर विलियम हंटर थे। उसके बाद सैडलर आयोग की नियुक्ति कब हुई थी? चौदह सितंबर उन्नीस सौ सत्तर सत्रह को सैडलर आयोग की नियुक्ति हुई थी। सैडलर आयोग की रिपोर्ट कितने अध्याय में विभक्त है? तो इनकी रिपोर्ट जो थी वो तेरह अध्यायों में विभक्त है। उसके बाद है सैडलर आयोग का गठन किस प्रकार की शिक्षा हेतु हुआ? ये भी क्वेश्चन पूछा गया है बहुत बार। तो जो सैडलर आयोग का गठन है वो उच्च शिक्षा, माध्यमिक शिक्षा, उच्च शिक्षा विश्वविद्यालय शिक्षा हेतु ये गठन हुआ था। उसके बाद सैडलर आयोग की प्रमुख संस्तुति क्या थी? जो सैडलर आयोग की प्रमुख संस्तुति थी वो थी विश्वविद्यालय के पास कोर्स के अतिरिक्त ऑनलाइन कोर्स भी चलाए। ठीक है, जो कोर्स हैं उसके अतिरिक्त ऑनलाइन कोर्स भी चलाएं। प्रत्येक प्रांत में माध्यमिक शिक्षा परिषद की स्थापना तथा इस परिषद को हाई स्कूल व इंटरमीडिएट कॉलेजों के संचालन व नियंत्रण का उत्तरदायित्व हो। प्रत्येक विश्वविद्यालय में छात्रों के स्वास्थ्य की देखभाल के लिए डायरेक्टर ऑफ फिजिकल ट्रेनिंग की नियुक्ति की जाए। ये वाली बात भी यहाँ पर सैडलर आयोग कह रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सैडलर आयोग का मुख्य उद्देश्य बताइए। जो सैडलर आयोग का मुख्य उद्देश्य क्या था यहाँ पर कि इनका उद्देश्य था माध्यमिक तथा इंटरमीडिएट स्तर पर जो शिक्षा है वो माध्यमिक तथा इंटरमीडिएट स्तर पर हो, वह इसको विश्वविद्यालय से पृथक रखा जाए। जो माध्यमिक शिक्षा है और इंटरमीडिएट की शिक्षा है उसको जो सीनियर जो उच्च शिक्षा है विश्वविद्यालय की शिक्षा है उससे अलग रखा जाए। जो आज भी आप देख रहे होंगे कि जो माध्यमिक स्कूल है यानी कि टेंथ है ट्वेल्थ है वो आपका हायर एजुकेशन से अलग रहता है।
उसके बाद है वृद्धा योजना के प्रवर्तक कौन थे? तो ये थे महात्मा गांधी। Then वृद्धा योजना कब प्रस्तुत की गई? 22 अक्टूबर 1937 में ये प्रस्तुत की गई। वृद्धा योजना का एक अन्य नाम क्या है? नई तालीम। वृद्धा योजना का एक अन्य नाम क्या है? वो है नई तालीम। नेक्स्ट आ जाएगा हरटांग समिति की नियुक्ति किसकी अध्यक्षता में हुई थी? तो इनकी सर फिलिप हरटांग की अध्यक्षता में इसकी नियुक्ति हुई थी। उसके बाद साइमन आयोग की नियुक्ति कब हुई? ये 8 नवंबर 1927 को साइमन आयोग की नियुक्ति हुई थी। एबट की रिपोर्ट क्या है? तो एबट की रिपोर्ट व्यावसायिक शिक्षा के बारे में है। नेक्स्ट आ जाएगा वुड ने अपनी रिपोर्ट के बारे में क्या लिखा। जो वुड महोदय हैं उन्होंने अपनी रिपोर्ट के बारे में लिखा है कि सामान्य शिक्षा व प्रशासन के बारे में इन्होंने अपनी रिपोर्ट के बारे में लिखा है। बेसिक शिक्षा की अवधि कितनी होती है? तो बेसिक शिक्षा सात वर्ष की अवधि के लिए होती है। बेसिक शिक्षा में किस बात पर बल दिया गया? क्राफ्ट की शिक्षा पर बल बल दिया गया, यानी हाथों से जो है वो हस्तकला को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दे रहे थे और क्राफ्ट की शिक्षा में यानी शिल्प शिक्षा में वो बच्चों को आगे बढ़ाना चाहते थे। नेक्स्ट है बेसिक शिक्षा में शिक्षा का माध्यम कौन सी भाषा है? तो उसका माध्यम जो थी वो मातृभाषा मानी है। नेक्स्ट आ जाएगा बेसिक शिक्षा के केंद्र में क्राफ्ट को क्यों रखा गया? बेसिक शिक्षा का जो केंद्र है उसमें क्राफ्ट को किस लिए रखा गया? एक मिनट, बेसिक रखा गया बच्चों को श्रम रखने का जो क्राफ्ट को रखने का जो तात्पर्य था वो ये था कि बच्चों को श्रम का महत्व बताना व बच्चों को स्वावलंबी बनाना था, जिससे वे जीविकोपार्जन के योग्य हो जाएं। वे शिक्षा को गांव के जीवन से जोड़ना चाहते थे। वे शिक्षा को शिक्षा को आत्मनिर्भर यानी बालक को वे बालक को आत्मनिर्भर बनाना चाहते थे और स्कूलों में होने वाले उत्पादन से स्कूलों का व्यय निकालना चाहते थे। बेसिक शिक्षा के दो मुख्य उद्देश्य कौन से हैं? सर्वोदय समाज की स्थापना करना और सांस्कृतिक विकास करना। तो इस तरह से स्टूडेंट्स आपके जितने भी नोट्स थे इन टॉपिक से रिगार्डिंग वो सारे डन हो चुके हैं। और आपसे कहना चाहूँगी कि यदि आपको वीडियो अच्छी लगी है, आपके मतलब की है, आपको पसंद आई है, आपके काम आई है, तो आप इस चैनल को लाइक भी करेंगे, सब्सक्राइब भी करेंगे और वीडियो को शेयर भी करें ताकि आप जैसे और भी स्टूडेंट्स को इसका लाभ हो सके। धन्यवाद।